जय हिंद, मैं हूं अरुण कुमार और आप मेरे साथ पढ़ रहे हैं भारत का भूगोल। I welcome you all to T two classes. आज का हमारा टॉपिक है भारत की समुद्री सीमा एवं तटीय राज्य। यहाँ से एग्जाम में कोई ना कोई क्वेश्चन आता रहता है, तो जो भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन एग्जाम में इस टॉपिक से पूछे जाएंगे उन सभी को आज हम कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक भारत की समुद्री सीमा एवं तटीय राज्य। देखिए, यह है हमारा प्यारा भारत और ये भारत की जो समुद्री सीमा है वो कहाँ तक फैली होती है, किस तरह से उस समुद्री सीमा को मापा जाता है, कहाँ तक भारत का क्षेत्र आता है और कौन-कौन सा कानून या कौन सा अंतर्राष्ट्रीय कानून उस समुद्री सीमा का निर्धारण करने में इस्तेमाल किया जाता है, वो सारा हम अभी जानने वाले हैं। तो देखिए, ये भारत का पूर्वी तट है, ये भारत का पश्चिमी तट है, ठीक है। यहाँ पे है अरब सागर, यहाँ पे है बंगाल की खाड़ी और नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे है हमारा हिंद महासागर। ये जो है यहाँ पे गुजरात में कच्छ की खाड़ी है, ये खंबात की खाड़ी है, ठीक है, ये खंबात की खाड़ी है, ये कच्छ की खाड़ी है। यहाँ पे यहाँ पे है श्रीलंका। श्रीलंका के दक्षिण में ये जो बीच में इसको राम सेतु बोला जाता है, इस राम सेतु के दक्षिण में है मन्नार की खाड़ी और राम सेतु के दक्षिण में है पाक जल संधि या पाक जल डमरू मध्य भी बोलते हैं। पाक जल संधि किसको जोड़ती है? तो मन्नार की खाड़ी को बंगाल की खाड़ी से जोड़ती है, हिंद महासागर को बंगाल की खाड़ी से जोड़ती है। कौन सी? पाक जल संधि, ठीक है जी। यहाँ पे बंगाल की खाड़ी। तो इसको स्थल को, इस समुद्री सीमा को निर्धारण करने के लिए हम क्या करते हैं, जो भारत की या किसी भी देश की समुद्री सीमा जो स्थल सीमा है उस पर एक लाइन बना देते हैं इस तरह से। देखिए, हम पहले आगे वाला देख लेते हैं, ये अच्छे समझ में आएगा। देखिए, ये एक स्थल क्षेत्र है, किसी भी देश का स्थल क्षेत्र हो सकता है ये, ठीक है। और स्थल क्षेत्र पे ऐसे अंदर बाहर अंदर बाहर समुद्री सीमा होगी इस तरह से, सीधी तो लाइन होगी नहीं। तो वहाँ पे एक हम बेस लाइन खींच देते हैं स्थल को जोड़ते हुए, जो सभी स्थल को जोड़ते हुए जाए मैक्सिमम, वो सीधी सीधी लाइन रहे ताकि हमें दूरी नापने में आसानी रहे, क्योंकि यहाँ से नापेंगे तो कुछ और डिस्टेंस आएगी, यहाँ से नापेंगे कुछ और डिस्टेंस आएगी, और यहाँ पे अगर शिप है तो कहाँ से नापी जाए ये भी कन्फ्यूजन हो सकता है। तो हमने क्या बेस लाइन खींच दिया, ये बेस लाइन है, ठीक है। ये क्या है? बेस लाइन। ये हमने एक बेस लाइन बना दिया और बेस लाइन के अंदर जो समुद्र छूट गया, जो आंतरिक क्षेत्र समुद्र के खाड़ियाँ हैं या पानी अंदर तक है, ये जो आंतरिक समुद्र का क्षेत्र छूट गया इसको हम कहते हैं आंतरिक समुद्री क्षेत्र। क्या बोलते हैं इसको? आंतरिक समुद्री क्षेत्र, आंतरिक समुद्री क्षेत्र। उसके बाहर है हमारी एक बेस लाइन, और बेस लाइन से लेके समुद्र के अंदर बारह nautical miles तक, कितनी दूरी तक? बारह nautical miles तक। देखिए, ये बारह nautical miles है, तो यहाँ तक का जो क्षेत्र है उसे हम कहते हैं terrotial sea. क्या बोलते हैं? Territorial sea, territorial sea, territorial sea. ये देखिए, यहाँ पे भारत की पूर्वी तट पे हमने एक बेसलाइन बनाई है और उस बेसलाइन से लेके यहाँ तक बारह nautical माइल तक जो सीमा है भारत की, उसे कहेंगे हम terrotial sea या प्रादेशिक सीमा। ये देखिए प्रादेशिक सीमा, यहाँ तक भारत की प्रादेशिक सीमा है। कहाँ तक? बारह nautical miles तक। नॉटिकल माइल क्या होता है? एक nautical mile is equals to one point eight kilometre. समुद्र में वन पॉइंट एट किलोमीटर दूरी चलने में जो दूरी तय होती है उसे कहते हैं वन नॉटिकल माइल्स। तो बेस लाइन से बारह nautical miles तक की जो दूरी है वो है भारत की प्रादेशिक सीमा, भारत की प्रादेशिक सीमा और प्रादेशिक सीमा या terrotial sea.
और इस प्रादेशिक सीमा में भारत का संपूर्ण अधिकार है। जो जो भारत के नियम कानून इस स्थलीय क्षेत्र में लगेंगे वही बारह nautical miles तक सारे कानून काम करेंगे। कहाँ? terrotial sea के अंदर संपूर्ण अधिकार है भारत का। और कौन से कानून के तहत ये है? U N C L O S nineteen eighty two में आया था, United Nation United Nation Counselling of Law of Sea, U N C L O S law of sea. इसके 1982 का ये अंतर्राष्ट्रीय संधि समझ लीजिए, समुद्र कानून पर अंतर्राष्ट्रीय संधि बोलेंगे हिंदी में। उस कानून के तहत बारह nautical miles तक का जो क्षेत्र है भारत की समुद्री सीमा से या किसी भी देश की समुद्र सीमा से जो बारह नॉटिकल माइल तक का क्षेत्र होता है वो होती है उसकी प्रादेशिक सीमा या terrotial sea. और उस सीमा पर संपूर्ण अधिकार होता है उस राष्ट्र का, जैसे कि भारत का, भारत की समुद्र सीमा से बारह नॉटिकल माइल्स तक है। और अगर हम इस बेस लाइन से, हमने बेस लाइन बनाई हुई है, इस बेस लाइन से ही चौबीस नॉटिकल माइल्स तक, यानी कि terrotial sea वाली से और बारह नॉटिकल माइल हम आगे चल रहे हैं, लेकिन हम बेस लाइन को पकड़ के चलते हैं, अभी कन्फ्यूजन नहीं होगा। तो बेस लाइन से लेके और 24 नॉटिकल माइल्स तक की जो दूरी है, बेस लाइन से लेके 24 नॉटिकल माइल तक की जो दूरी है उसे कहते हैं हम संलग्न क्षेत्र। देखिए यहाँ पे देख लीजिए, ये देखिए ये बेस लाइन है, इस बेस लाइन से अब 24 नॉटिकल माइल तक की दूरी, यानी कि ये वाला क्षेत्र भी है और ये वाला क्षेत्र भी, दोनों कंबाइंड हो गए हैं। अब पहले हमने बात किया था केवल terrotial sea, ये वाला पिंक वाला क्षेत्र था, लेकिन जब हम बात कर रहे हैं हम कंटिन्यूअस जोन यानी कि संलग्न क्षेत्र, कंटिन्यूअस जोन की बात कर रहे हैं, तो ये दोनों क्षेत्र सम्मिलित हैं उसमें, ठीक है। संलग्न क्षेत्र में ये दोनों सम्मिलित हैं, तभी ये 24 nautical miles हुआ है, ठीक है। 24 nautical miles कहाँ से? बेस लाइन से। तो बेस लाइन से 24 nautical miles तक का जो क्षेत्र है इसे हम कहते हैं संलग्न क्षेत्र या कंटिन्यूअस जोन। तो यहाँ पे कंटिन्यूअस जोन में कौन कौन से कानून भारत के तहत, भारत के क्या क्या अधिकार हैं? तो देखिए साफ सफाई का अधिकार भारत का है। भारत केवल समुद्र में सफाई करने का अधिकार जो है केवल 24 nautical miles तक है, उसके आगे समुद्र गंदा होता है तो उसके लिए भारत का कोई, भारत उसके लिए जिम्मेदार नहीं है। और सीमा शुल्क का अधिकार, इस इस 24 nautical miles के अंदर अगर कोई बाहर से शिप आ जाता है तो उसे भारत को सीमा शुल्क देना पड़ेगा। अगर कोई शिप यहाँ से आकर यहाँ से घूम के चली जाती है, 24 nautical miles के अंदर यानी संलग्न क्षेत्र के अंदर नहीं आती है, तो सीमा शुल्क उसे नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। और सभी तरह के वित्तीय अधिकार होते हैं भारत के पास, कहाँ तक? 24 nautical miles तक। किस जगह से 24 nautical miles? यानी बेस लाइन से 24 nautical miles तक, यानी कि ये सारे अधिकार जो हैं ये यहाँ पर भी होंगे। देखिए संपूर्ण अधिकार केवल यहाँ पर होगा और ये तीनों अधिकार, ये तीनों अधिकार यहाँ तो है, यहाँ भी होंगे। ऐसा देखिए सीमा शुल्क अगर यहाँ दे रहा है तो यहाँ तो सीमा शुल्क देना ही पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि ये 24 nautical miles 12 इसके भी हैं। कन्फ्यूजन बिल्कुल नहीं, कन्फ्यूज बिल्कुल नहीं होना, ठीक है। उसके आगे हम चलते हैं, बेस लाइन से पकड़ के चलेंगे 24 nautical miles, 200 nautical miles तक। देखिए बेस लाइन को पकड़ लेते हैं, ये बेस लाइन हमने बनाई हुई है, हमने नहीं, हर एक देश की एक बेस लाइन बनाई जाती है। उस बेस लाइन से 200 nautical miles तक, 200 समुद्री मील तक का जो क्षेत्र होता है उसे कहते हैं अनन्य अनन्य आर्थिक क्षेत्र, special economic zone, exclusive sorry exclusive economic zone. तो यहाँ बेस लाइन से लेकर 200 nautical miles तक आएगा हमारा एक्सक्लूसिव economic zone, और उसके 200 nautical miles के बाहर जो है वो कोई किसी भी देश का कानून वहाँ पे लागू नहीं होगा, वो खुला क्षेत्र होगा, वो किसी भी देश का समुद्र नहीं है, वो खुला क्षेत्र है। <coughs> सॉरी। तो जो स्पेशल economic zone है, अनन्य आर्थिक क्षेत्र 200 nautical miles तक है, वहाँ पे क्या क्या अधिकार है भारत को मिला? देखिए, संसाधन संशोधनों का दोहन, संसाधनों का दोहन कर सकता है वहाँ से, पेट्रोलियम इत्यादि, मछली इत्यादि, मछली, पेट्रोलियम आदि संसाधन जो समुद्री संसाधन है उनका दोहन कर सकता है। कौन सा देश? भारत। कहाँ तक? 200 nautical miles तक। स्पेशल economic zone. नए द्वीपों का निर्माण कर सकता है, यहाँ पे कोई छोटे छोटे द्वीप बना सकता है, द्वीपों का निर्माण कर सकता है यहाँ पे, ठीक है। द्वीप या तो नेचुरल भी हो सकता है या आजकल आर्टिफिशियल द्वीप भी बनाए जा रहे हैं, अगर आपने सुना हो तो। तो 200 nautical miles तक भारत नए द्वीपों का निर्माण कर सकता है और वैज्ञानिक अनुसंधान कर सकता है, यानी साइंटिफिकल एक्सपेरिमेंट, साइंट कुछ कुछ एक्सपेरिमेंट्स भी कर सकता है, वैज्ञानिक अनुसंधान खोजें कर सकता है। <coughs> सॉरी, 200 nautical miles तक, ठीक है जी, 200 nautical miles तक। I think आपकी समझ में आ गया होगा। देखिए, भारत की समुद्री सीमा जो है उसे हम तीन भागों में बांट सकते हैं, प्रादेशिक प्रादेशिक सीमा, संलग्न क्षेत्र और अनन्य आर्थिक क्षेत्र। जो हमारी बेस लाइन है, बेस लाइन से लेके 12 nautical miles तक होता है हमारा प्रादेशिक सीमा, बेस लाइन से 24 nautical miles तक होता है हमारा संलग्न क्षेत्र, और बेस लाइन से ही 200 nautical miles तक हमारा होता है अनन्य आर्थिक क्षेत्र, स्पेशल economic zone. कौन सा कानून है, कौन सा नियम है? UNCLOS, United Nation Conclave Law on Sea 1982 का ये कानून है। UNCLOS 1982 के कानून के तहत ये चीज़ें बनाई गई हैं, ठीक है जी। प्रादेशिक सीमा जो है 12 nautical miles तक, उसे कहते हैं terrotial sea, उसमें भारत का संपूर्ण अधिकार होता है, सारे नियम कानून का उसी तरह से कार्य करते हैं जिस तरह से कि उसकी स्थल सीमा में काम करेंगे, यानी कि यहाँ तक तो भारत ही है, ये समझ लीजिए कि यहाँ तक तो सारे नियम कानून भारत के चल रहे हैं जहाँ तक प्रादेशिक समुद्री सीमा है। उसके बाद 24 nautical miles तक हमारी अरे संलग्न क्षेत्र कंटिन्यूअस जोन, वहाँ पे साफ सफाई का अधिकार है, सीमा शुल्क लेने का अधिकार है और वित्तीय अधिकार भी भारत के ही पास होंगे, ठीक है। और 200 nautical miles पे मारा जाता है स्पेशल economic zone, अनन्य आर्थिक क्षेत्र, वहाँ संसाधनों का दोहन हो सकता है, नए द्वीपों का निर्माण हो सकता है और वैज्ञानिक अनुसंधान हो सकते हैं। और उसके बाहर का जो समुद्र है उसे कहते हैं खुला क्षेत्र, खुला समुद्र, वहाँ किसी भी देश का अधिकार नहीं होता है, ठीक है। अभी देखिए कन्फ्यूजन आपको हो सकता है, मान लीजिए भारत की लाइन समझ लेते हो, यहाँ पे श्रीलंका, तो आप ऐसा समझ सकते हैं कि श्रीलंका तो भारत के terrotial sea या कंटिन्यूस जोन में आ रहा है, ऐसा नहीं है। देखिए ऐसा नहीं है, यहाँ पे हम श्रीलंका बना ही लेते हैं, श्रीलंका हमने बना दिया, देखिए श्रीलंका बना दिया हमने। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे कैसे निर्धारण किया जाएगा सीमा का, तो इन दोनों देशों के बीच वाले क्षेत्र को यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो बीच में समुद्री समुद्र की सीमा आ रही होगी, इस तरफ से भी इतनी दूर, इस तरफ से भी इतनी दूर, जो बीच वाला क्षेत्र है उसे दोनों देशों की समुद्री सीमा निर्धारित कर दी जाएगी, ताकि कोई कन्फ्यूजन ना हो, लड़ाई झगड़ा ना हो। तो बिल्कुल बीच में से बांट देंगे, इधर का समुद्र भारत का, इधर का समुद्र श्रीलंका का या किसी अन्य राष्ट्र का। अगर वो विद इन 200 nautical miles के अंदर कोई दूसरा देश आ जाता है तो, नहीं आता है तो, तो कोई ये वाला कानून चल ही रहा है। अगर कोई देश दूसरा आ जाता है तो दोनों देशों के बीच में सीमा निर्धारित कर दी जाती है, इधर वाला दूसरा राष्ट्र का और इधर वाला दूसरा राष्ट्र का, ठीक है। तो इसमें कन्फ्यूज नहीं होना बिल्कुल भी। हम चलते हैं भारत के तटों के नाम। तटों के नाम से पहले हम जान लेते हैं, यहाँ पे एक छोटा सा समझ लेते हैं। देखिए भारत की जो तटीय सीमा, टोटल तटीय सीमा भारत की है, तो भारत की तटीय सीमा मुख्य भूमि पर है, प्लस अंडमान निकोबार और अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप दो आइलैंड्स भी हैं। तो अगर मुख्य भूमि पर तटीय सीमा की बात करें तो वो आती है सिक्सटी वन हंड्रेड किलोमीटर, यानी इकसठ सौ किलोमीटर है, ठीक है। और अगर हम उसमें द्वीपों को भी जोड़ दें, अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप की समुद्री सीमा को भी जोड़ दें, तो वो आती है सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः kilometre, seventy five thousand five hundred sixteen point six kilometre हो जाती है सीमा। ये आपसे कोई नहीं पूछेगा कि, ठीक है, लेकिन ये पूछ सकता है कि हिंद महा हिंद महासागर के तट बनाने वाले कौन कौन से राज्य हैं भारत के। देखिए इस तरफ है हमारा, तो दो राज्य हैं केरल और तमिलनाडु। मैं आपको इधर समझाऊंगा इसको अच्छे से। ये देखिए हिंद महासागर से तट बनाने वालों को हम देख लेते हैं। ये आ गए। देखिए हिंद महासागर है नीचे की तरफ, यह हिंद महासागर है, तो इससे तट, इस, इस हिंद महासागर से तट बनाने वाले दो ही राज्य हैं, यहाँ पे केरल और इधर तमिलनाडु है, ये आपको पता है। तो हिंद महासागर से दो ही राज्य तट बनाते हैं, ठीक है। वैसे तो ये दोनों ही बंगाल की खाड़ी और अरब सागर हिंद महासागर का ही हिस्सा है, लेकिन हिंद महासागर, केवल हिंद महासागर की बात करें तो केरल और तमिलनाडु दो राज्य हिंद महासागर से तट बनाते हैं, भारत के तटीय राज्य। हम समझ लेते हैं भारत के जो तटीय तट है, उस पश्चिमी पूर्वी तट है, उसका क्या क्या नाम है। उसका एक नाम दिया जाता है, तट को अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग नाम से जाना जाता है और क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता रहा है, तो इसलिए हम इसको जान लेते हैं, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। देखिए गुजरात है और गुजरात की जो कच्छ की खाड़ी है, ये कच्छ की खाड़ी वाला जो तट है, यानी कि ये कच्छ की खाड़ी से ऊपर ऊपर वाला जो गुजरात का तट है उसे हम कहते हैं kacch ka tat. क्या कहते हैं? kacch ka tat, kacch ka tat. और इसके नीचे गुजरात की जो कच्छ की खाड़ी के नीचे वाला ये अर्ध चापाकार, अर्धचंद्राकार जो क्षेत्र है, यहाँ से लेकर और गुजरात के महाराष्ट्र के बॉर्डर तक वाला क्षेत्र जो है, यानी कि ये वाला क्षेत्र जो है, ये वाला, ठीक है, इसको हम कहते हैं सौराष्ट्र या काठियावाड़ तट। क्या कहते हैं? सौराष्ट्र या काठियावाड़ तट। यानी गुजरात के तटों के दो नाम हैं, जो ऊपर वाला है कच्छ वाला, उसका नाम है कच्छ का तट, कच्छ की खाड़ी वाला, और नीचे जो खंबात की खाड़ी वाला महाराष्ट्र के बॉर्डर तक वाला क्षेत्र, और यह अर्धचंद्राकार, अर्धचंद्राकार या चापाकार क्षेत्र जो है इतना, इसका नाम है सौराष्ट्र या काठियावाड़ तट। कोई कंफ्यूजन नहीं है, कच्छ का तट, सौराष्ट्र या काठियावाड़ तट, ये दोनों तट गुजरात में है। अब देखिए जो महाराष्ट्र वाला बॉर्डर है, ये महाराष्ट्र है, और जो महाराष्ट्र का तट है महाराष्ट्र के तट को कहा जाता है हमारा महाराष्ट्र प्लस गोवा, यहाँ पे गोवा भी है, ठीक है। महाराष्ट्र और गोवा के तट को मिला के हम कहते हैं कोंकण तट। कोंकण तट किसे कहते हैं? महाराष्ट्र प्लस गोवा के तट को मिला के बोलते हैं हम कोंकण तट। कोंकण तट महाराष्ट्र प्लस गोवा, याद रखिएगा, एग्जाम में आता रहता है। कर्नाटक का तट, ये कर्नाटक राज्य है यहाँ पे, ठीक है। और कर्नाटक के तट को हम कहते हैं कनारा तट। क्या कहते हैं? कनारा तट या कर्नाटक तट भी इसको बोलते हैं। कनारा तट या कर्नाटक तट भी बोलते हैं किसको? कर्नाटक के तट को। कर्नाटक के तट को क्या बोलते हैं? कनारा तट। उसके बाद नीचे है ये केरला, और केरला के तट को क्या बोलते हैं? मालाबार तट। मालाबार तट, ठीक है, मालाबार तट। ये हमने भारत के पश्चिमी तटों के नाम कर लिए हैं। देखिए सबसे पहले कच्छ का तट, जो कच्छ की खाड़ी वाला क्षेत्र है गुजरात में। उसके बाद ये अर्ध चापाकार खंबात की खाड़ी <coughs> प्लस ये महाराष्ट्र तक का जो बॉर्डर आ रहा है, यहाँ तक के क्षेत्र को हम बोलते हैं सौराष्ट्र या काठियावाड़ तट। फिर महाराष्ट्र और गोवा के तट को हम बोलते हैं कोंकण तट। कर्नाटक के तट को हम बोलते हैं कनारा तट, और केरला के तट को हम बोलते हैं मालाबार तट, मालाबार तट। अब चलते हैं पूर्वी तट पे। तो पूर्वी तट में जो तमिलनाडु है, देखिए तमिलनाडु है, ये तमिलनाडु राज्य है। तमिलनाडु <coughs> थोड़ी कफ है, एडजस्ट कीजिएगा। तो तमिलनाडु का तट है, इसको हम बोलते हैं कोरोमंडल तट। क्या बोलते हैं तमिलनाडु के तट को? तमिलनाडु के तट को बोलते हैं कोरोमंडल तट। ये एग्जाम में बहुत बार आता है, कोरोमंडल तट तमिलनाडु के तट को बोलते हैं। उसके बाद ये देखिए लंबा सा तट जो दिख रहा है आपको, यहाँ कौन सा स्टेट है? यहाँ पे आंध्र प्रदेश, और आंध्र प्रदेश के तट को बोलते हैं उत्तरी सरकार। आंध्र प्रदेश के तट को बोलते हैं उत्तरी सरकार। ये आंध्र प्रदेश के तट को बोलते हैं उत्तरी सरकार। उसके बाद आएगा हमारा उड़ीसा, और उड़ीसा के तट को हम बोलते हैं उत्कल तट, उत्कल तट, उत्कल तट। और उसके बाद सबसे ऊपर आएगा वेस्ट बंगाल, पश्चिमी बंगाल, और उसके तट को हम बोलते हैं वेंगा तट, वेंगा तट, वेंगा तट पश्चिमी बंगाल वाला तट है, उत्कल तट उड़ीसा वाला तट है, उत्तरी सरकार आंध्र प्रदेश वाला तट है, कोरोमंडल तट तमिलनाडु वाला तट है, केरला वाला तट है मालाबार तट, कर्नाटक वाला तट है कनारा तट, गोवा प्लस महाराष्ट्र वाला तट है कोंकण तट, और जो ये हमारा सौराष्ट्र या काठियावाड़ तट जो नीचे वाला गुजरात है खंबात की खाड़ी वाला, और जो कच्छ की खाड़ी वाला गुजरात है उसका नाम है kacch ka tat. आई होप आपको तट अच्छे से याद हो गए, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में एमसीक्यू आता रहता है। अब भारत के तटीय राज्य, देखिए भारत के तटीय राज्य, भारत के तटीय राज्य कितने हैं और उसकी समुद्री सीमा, ये तो हमारे टॉपिक का ही नाम है। तो पश्चिमी तट पे हमारे पांच प्रदेश हैं। देखिए पश्चिमी तट पे हमारे पांच प्रदेश हैं, ये हमारा पश्चिमी तट है, ठीक है। इस पे हमारे पांच प्रदेश कौन कौन से हैं? गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका और केरला। पांच प्रदेश हैं, कौन कौन से? गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका और केरला। पश्चिमी तट पे हमारे पांच प्रदेश है। देखिए पश्चिमी तट पे पांच प्रदेश है, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, केरला और कर्नाटका। पूर्वी तट पे हमारे चार प्रदेश हैं, देख लेते हैं। देखिए पूर्वी तट पे हमारे चार प्रदेश हैं, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल।
तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल ये हमारे पूर्वी तट पे है, भारत का पूर्वी तट है। तो पूर्वी तट पे चार प्रदेश हैं, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल, और चार यूनियन टेरिटरी भी हैं, दादरा और नगर हवेली, दमन एंड दीव, ये दो थे पहले, अब मिलके एक हो गया 2020 के बाद। ये दादरा और नगर हवेली अलग होता था, दमन दीव अलग होता था, लेकिन अभी पूरा मिलके एक हो गया है। तो ये भी समुद्री तट पे देखिए, ये यहाँ पे दादरा नगर हवेली, दमन एंड दीव दो जगह है, ये ये दो जगह है यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे चार छोटी छोटी जगहों पे, केरला में इधर इधर, और यहाँ पे हमारे पौंडीचेरी भी होगा, देखिए पौंडीचेरी भी है, और लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार तो आपको पता ही है, ठीक है। तो यूनियन टेरिटरी भी है समुद्र सीमा पे चार, दादरा नगर हवेली, दमन एंड दीव ये एक, लक्षद्वीप एक, पुडुचेरी एक और अंडमान निकोबार एक, ठीक है। अब सर्वाधिक लंबी तटीय सीमा किसकी है? तो सर्वाधिक लंबी तटीय सीमा देखिए यहाँ पे, देखिए आपको किसकी लग रही है, आपको इसकी लग सकती है, लेकिन ये टेढ़ा मेढ़ा गुजरात है, तो सबसे लंबी तटीय सीमा जो है गुजरात की है, ठीक है। सबसे लंबी तटीय सीमा है गुजरात की, ठीक है। सबसे लंबी तटीय सीमा, ये क्वेश्चन एग्जाम में आता रहता है कि तटीय सीमा के अनुसार बढ़ते क्रम में, घटते क्रम में, या कोई चार बीच से निकाल के दे देगा और उनको बोलेगा कि तटीय सीमा के घटते बढ़ते क्रम में लगाइए, तो ये आपको अच्छे से याद कर लेना है। यहाँ पे आपको दिख रहा है सबसे लंबी तटीय सीमा गुजरात की है और उसके बाद आती है आंध्र प्रदेश, नंबर दो पे आती है आंध्र प्रदेश, ठीक है। नंबर एक पे गुजरात, नंबर दो पे आंध्र प्रदेश, नंबर तीन पे तमिलनाडु, नंबर तीन पे तमिलनाडु, नंबर चार पे महाराष्ट्र, नंबर चार पे महाराष्ट्र, नंबर पाँच पे केरला, नंबर पाँच पे केरला, नंबर छः पे उड़ीसा, नंबर छः पे उड़ीसा, नंबर सात पे कर्नाटका, नंबर सात पे कर्नाटका, नंबर आठ पे वेस्ट बंगाल, नंबर आठ पे वेस्ट बंगाल और नंबर नौ पे गोवा, नंबर नौ पे गोवा। <coughs> फिर से देखिए, नंबर एक पे गुजरात, नंबर दो पे आंध्र प्रदेश, नंबर तीन पे तमिलनाडु, नंबर चार पे महाराष्ट्र, नंबर पाँच पे केरला, नंबर छः पे उड़ीसा, नंबर सात पे हमारा कर्नाटका, नंबर आठ पे वेस्ट बंगाल और नंबर नौ पे हमारा गोवा। तो अगर पूरे तटीय राज्य कितने हो गए, नौ, नौ के नौ की बात करें तो सबसे लंबी समुद्र सीमा हमारी गुजरात की है और सबसे छोटी गोवा की है, ठीक है। लेकिन अब अगर हम पूर्वी तट पे बात करें, देखिए एक बार हम पीछे देख लेते हैं, सबसे लंबी तटीय सीमा गुजरात की है, सबसे छोटी गोवा की है। और क्रम क्या है, गुजरात, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, केरल, उड़ीसा, कर्नाटक, पश्चिमी बंगाल और गोवा। अब आप इसको किसी भी ट्रिक से याद कर लीजिएगा, जो भी ट्रिक आपको अच्छे से आती हो। गुजरात, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, केरला, उड़ीसा, कर्नाटक, पश्चिमी बंगाल और गोवा। कन्फ्यूजन आपको होगा यहाँ पे, और कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। सबसे लंबी गुजरात, आंध्र प्रदेश आप कर देंगे और बाद की छोटी दो पश्चिमी बंगाल, गोवा भी आप कर देंगे। कन्फ्यूजन होगा तमिलनाडु, महाराष्ट्र और केरला में, तो याद रखिएगा तमिलनाडु, महाराष्ट्र और केरला। केरला आता है जिसको हम अक्सर तीसरे नंबर पे कर देते हैं, केरला आता है पाँचवें नंबर पे, चौथे नंबर पे महाराष्ट्र आता है, तीसरे पे आता है तमिलनाडु, ठीक है। ये कोई भी तीन राज्य देख के किसकी समुद्री सीमा सबसे लंबी है, आपको तमिलनाडु, महाराष्ट्र और गोवा दे देगा, तो आप सबसे लंबी पूछेगा तो आपको तमिलनाडु टिक करनी पड़ेगी, ठीक है। एक क्वेश्चन एक तरह से और आता है, क्वेश्चन इस तरह से भी आता है कि भारत के पश्चिमी तट पे, सबसे लंबी समुद्री सीमा किसकी है? देखिए ये पश्चिमी तट है और पश्चिमी तट पे कितने राज्य हैं? मैंने आपको पांच बताए थे। तो पश्चिमी तट पे सबसे लंबी समुद्री सीमा किसकी होगी? गुजरात की होगी, क्योंकि ऑल ओवर ही गुजरात की सबसे बड़ी है। और सबसे छोटी किसकी होगी? गोवा की होगी। गुजरात, गोवा, तीन तो दो डाउट तो आपके क्लियर हो गए। गुजरात सबसे लंबी हो गई और गोवा सबसे छोटी होगी। अभी हम केवल पश्चिमी तट की बात कर रहे हैं, ठीक है, कन्फ्यूजन बिल्कुल नहीं होना है, जिस तरह से बता रहा हूँ उस तरह से समझना है। अभी केवल केवल हम पश्चिमी तट की बात कर रहे हैं। तो पश्चिमी तट पर सबसे लंबी गुजरात है और सबसे छोटी गोवा है, ठीक है। और गुजरात के बाद क्या आएगा? देखिए महाराष्ट्र आएगा, केरला आएगा और फिर कर्नाटक आएगा। महाराष्ट्र, केरला, कर्नाटक। पश्चिमी तट पे समुद्र समुद्री तट की लंबाई के हिसाब से बढ़ता घटता क्रम है गुजरात, महाराष्ट्र, केरला, कर्नाटक, गोवा। अगर आपको नौ के नौ क्रम में याद है तो फिर तो कन्फ्यूजन की बात ही नहीं है। और आपसे पूछ ले कि भारत के पूर्वी तट पे सबसे छोटी समुद्री सीमा किसकी है, तो आप गोवा टिक मत कर दीजिएगा, क्योंकि वो पूर्वी तट की बात कर रहा है, पश्चिमी तट की बात ही नहीं कर रहा है। तो पूर्वी तट पे सबसे छोटी होगी हमारी वेस्ट बंगाल, पश्चिमी बंगाल की, सबसे बड़ी होगी आंध्र प्रदेश की, बीच में तमिलनाडु और उड़ीसा। तो पूर्वी तट पे आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल। और अगर हम नौ के नौ राज्यों की बात करें तो गुजरात, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के बाद हमारा क्या आता है बताइए? महाराष्ट्र के बाद हमारा आता है <clears throat> केरला, केरला के बाद अब आता है हमारा उड़ीसा, उड़ीसा के बाद अब आता है कर्नाटका, वेस्ट बंगाल और गोवा, ठीक है। आई होप आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ, देखिए जो भारत की ये twenty three and half degree कर्क रेखा है और कर्क रेखा के थोड़े ही नीचे एक रेखा है जिसका नाम है twenty degree north, twenty two degree north, इसके नीचे होगी ना ट्वेंटी टू डिग्री नॉर्थ ही जो मैंने बनाई है, और ट्वेंटी टू डिग्री नॉर्थ के नीचे वाला जितना भारत है इसको हम कहते हैं प्रायद्वीपीय भारत। यानी कि भारत का जो प्रायद्वीपीय भाग है, प्रायद्वीपीय भारत है, वो ट्वेंटी टू डिग्री नॉर्थ से नीचे वाला क्षेत्र प्रायद्वीपीय भारत है। प्रायद्वीप किसे बोलते हैं? प्रायद्वीप उसे बोलते हैं जो तीन तरफ से समुद्र से घिरा होता है। तो भारत का जो ट्वेंटी टू डिग्री नॉर्थ वाली जो हमारी रेखा है, लैटिट्यूड है, अक्षांश है बाईस डिग्री उत्तरी वाला, उससे नीचे जितना भी भारत है वो प्रायद्वीपीय भारत है। प्रायद्वीपीय भारत क्यों है? तीन तरफ से समुद्र से घिरा है, अरब सागर, हिंद महासागर और बंगाल की खाड़ी। तो ट्वेंटी टू डिग्री नॉर्थ से नीचे वाला क्षेत्र है हमारा प्रायद्वीपीय भारत। और क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि प्रायद्वीपीय भारत में कितने राज्य ऐसे हैं जो लैंड लॉक हैं, पूरे भारत की बात नहीं करता है, केवल प्रायद्वीपीय भारत की बात करता है। तो प्रायद्वीपीय भारत में देखिए भाई चार राज्य लैंड लॉक हैं। लैंड लॉक मतलब जो समुद्री सीमा जिनके पास नहीं है, केवल धरातलीय सीमा है, ठीक है। देखिए तेलंगाना के पास कोई समुद्री सीमा नहीं है, छत्तीसगढ़ भी इसी में प्रायद्वीप भारत में आ रहा है, इसके इसमें इस हिस्से में नीचे आ रहा है, तो इसके पास भी कोई समुद्री सीमा नहीं है। झारखंड भी प्रायद्वीप भारत में आएगा क्योंकि बाईस डिग्री नॉर्थ वाले हिस्से में थोड़ा सा हिस्सा इसका आ रहा है, तो इसके पास भी कोई समुद्री सीमा नहीं है। और मध्य प्रदेश के पास भी कोई समुद्री सीमा नहीं है। <coughs> आप समझ आप बोल सकते हो कि उत्तर प्रदेश के पास भी तो कोई समुद्री सीमा नहीं है, लेकिन उत्तर प्रदेश प्रायद्वीपीय भारत का हिस्सा नहीं है। प्रायद्वीपीय भारत में चार राज्य ऐसे हैं जिनके पास समुद्री सीमा नहीं है, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और तेलंगाना।
नो कन्फ्यूजन, ओके आगे चलते हैं। देखिए भारतीय प्रायद्वीप मैंने आपको बताया 22 डिग्री से नीचे वाला नॉर्थ, 22 डिग्री नॉर्थ कर लीजिएगा, 22 डिग्री नॉर्थ से नीचे वाला भारत भारतीय प्रायद्वीप। इसके लैंडलॉक स्टेट स्थलारुद्ध प्रदेश हैं तेलंगाना, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और झारखंड, में आपको बता चुका हूँ। ठीक है, अभी दो शब्द और आते रहते हैं, भारतीय उपमहाद्वीप और दक्षिण एशिया। इसमें कन्फ्यूजन होता है, भारतीय उपमहाद्वीप क्या है और दक्षिण एशिया क्या है। तो देखिए भारतीय उपमहाद्वीप का मतलब होता है भारत प्लस कुछ राज्यों को मिलकर बनता है भारतीय उपमहाद्वीप। महाद्वीप नहीं बनता, एशिया महाद्वीप में ही है भारतीय उपमहाद्वीप। तो भारतीय उपमहाद्वीप में कौन कौन से देश आते हैं? देखिए भारत, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका और मालदीव। इसी क्रम में याद रखिएगा भारत सबसे बड़ा है, इन, इन सभी में भारत सबसे बड़ा है, तो इसलिए इसको भारतीय उपमहाद्वीप बोलते हैं। क्यों? क्योंकि भारत सबसे बड़ा है। कौन कौन से राज्य हैं? भारत, पाकिस्तान, ओके, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका और मालदीव। क्यों बोलते हैं? क्योंकि जो इंडियन प्लेट आके टकराई थी हमारी यूरेशियन प्लेट से, <clears throat> जो हमने आपको प्लेट टेक्टोनिक्स थ्योरी में पढ़ाया है, तो ये ही ये ही देश हैं, उसी प्लेट का हिस्सा है, उसी प्लेट पे बसे हुए देश हैं भारत, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका और मालदीव। कुल मिला के सात देश हैं भारतीय उपमहाद्वीप। फिर दक्षिण एशिया क्या है? सार्क, जिनको बोलते हैं सार्क या दसेक्स भी बोलते हैं, South Asian Association of Regional Reasoning Countries, South Asian double A है यहाँ पे, South Asian Association of Regional Countries, दसेक्स। तो दक्षिण एशिया में कौन से देश आते हैं? तो इन साले इन ये जो सात हैं, इन सात में एक अफगानिस्तान और जोड़ दीजिए। ये सात तो भारतीय उपमहाद्वीप हैं ही, बस इनमें एक अफगानिस्तान और जोड़ दीजिए तो मिल जाता है हमारा सार्क। अफगानिस्तान मैंने ऊपर लिखा है, पाकिस्तान, भारत, भूटान, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका और मालदीव, ये सात प्लस अफगानिस्तान, ये मिलके बन जाता है हमारा दछेक्स या SAARC countries. ठीक है, ये कन्फ्यूजन होता है बच्चों को, अब कन्फ्यूजन नहीं होना। भारतीय उपमहाद्वीप क्या चीज़ है, भारतीय प्रायद्वीप क्या चीज़ है, भारतीय उपमहाद्वीप क्या चीज़ है और दक्षिण एशिया क्या चीज़ है। आपको कन्फ्यूजन I hope दूर हो गया। भारतीय प्रायद्वीप क्या चीज़ है मैंने आपको बताया, तीन तरफ से पानी से घिरे हुए हिस्से को प्रायद्वीप बोलते हैं। और भारत का 22 डिग्री नॉर्थ से नीचे वाला हिस्सा जो है वो तीन तरफ से पानी से घिरा है, अरब सागर, हिंद महासागर और बंगाल की खाड़ी, इसलिए इसको बोला जाता है भारतीय प्रायद्वीप। तो आज का जो हमारा टॉपिक था आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको ये टॉपिक अच्छे से क्लियर हो गया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट्स करके मुझे बताइएगा। और नहीं पसंद आई तो डिसलाइक भी कीजिएगा। और मिलते हैं आने वाली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए और मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत।